TikTok का USA account तो आपने बहुत सारी वीडियोस देख के बना लिया, आपको अर्निंग हुई लेकिन वो विड्रॉ ही नहीं हो रही क्योंकि उसका विड्रॉ मेथड है पेपाल और पेपाल Pakistan में अवेलेबल नहीं है। तो भाई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैं आप लोगों को कंप्लीट सिखाता हूँ कि आप यूके का TikTok account किस तरह से क्रिएट कर सकते हो। जी हाँ, यूके के TikTok account में आपको पेमेंट ऑप्शन मिलता है पेयोनियर। पेयोनियर का आप लोगों को पता है फाइबर वगैरह से भी अटैच हो जाता है और Pakistan में लीगली वर्क करता है। इस पेयोनियर को आप अपने जैज़ कैश से कनेक्ट करके अपनी सारी पेमेंट जैज़ कैश में ले सकते हो। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, आपने किसी भी स्टेप को मिस नहीं करना क्योंकि सारे स्टेप्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगर आपने किसी भी एक स्टेप को मिस कर दिया तो मुझे नहीं लगता आपका tiktok UK account successfully create हो सकता है। तो अगर आप सक्सेसफुली अपना यूके अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो एक एक चीज़ को ध्यान से देखने के बाद उसी तरह अप्लाई कीजिएगा। और मज़े की बात, इसमें कोई भी हम VPN वगैरह यूज़ नहीं करने वाले, विदाउट VPN सब होने वाला है। ऑफिशियली तरीके से हम TikTok का uk account create करते हैं। ओके, तो TikTok account creation के लिए देखें, जो आपका पुराना TikTok है जो भी आपके मोबाइल में है, आपने सबसे पहले तो उसको अनइंस्टॉल कर देना है। यहाँ से आप सिंपल सिंपल उसको अनइंस्टॉल कर देंगे क्योंकि हम जो TikTok इंस्टॉल करने वाले हैं वो VPN के बगैर चलने वाला है और VPN वगैरह से आप लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा झंझट है यार, और फिर स्पीड भी इतनी स्लो हो जाती है। देखिए मैंने यहाँ से अपना जो ऑफिशियल TikTok था वो डिलीट कर दिया है। अब मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, उस लिंक को आपने सिंपली और सिंपली ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का आ जाएगा। आपने डाउनलोड के बटन पर क्लिक करना है और ये आपका इस तरह से कुछ आ जाएगा। आपने यहाँ से डाउनलोड एनीवे पर कर देना है क्लिक। डाउनलोड एनीवे पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आपने दोबारा से डाउनलोड एनीवे पर क्लिक करना है और ये आपकी फाइल डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। अच्छा, अब जैसे ही ये डाउनलोड हो जाए आपने सिंपली इस पर क्लिक करना है इस तरह से, और ये आपसे कहेगा इसको इंस्टॉल कर लें। अगर आपकी सेटिंग वगैरह नहीं हुई तो आप इसको करके इसको फटाफट से इंस्टॉल कर लेंगे। अब जैसे ही इंस्टॉल हो जाए आपने सिंपली और सिंपली इसको ओपन कर लेना है। देखें आपने कंप्लीट प्रोसेस को देखना है, इसी तरह आप अपना अकाउंट बनाएंगे। अब ये देखिए आपके सामने आ रहा है कुछ इस तरह का प्लेटफॉर्म। आपने इसको क्लोज कर देना है। यहाँ से आप इंटरेस्ट वगैरह अपने कोई भी इंटरेस्ट है वो आप चूज़ करके यहाँ से आप नेक्स्ट कर देंगे, जो कि आपकी फीड लिस्ट में शो होंगे। तो मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ। Then ये स्वाइप आप एक बार करने के बाद आप अपनी प्रोफाइल में जाएंगे, यहाँ पे आपको बटन नजर आएगा साइन अप का, आपने सिंपली साइन अप पर क्लिक करना है। अब आप या तो इसको फेसबुक के साथ कनेक्ट करके, गूगल के साथ कनेक्ट करके कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ यूज़ फ़ोन और ईमेल। अब यहाँ पर आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ वो सिलेक्ट करनी है जो आपकी एक्चुअल है, ताकि आपको वेरिफिकेशन में आसानी हो। यहाँ पर मैं अपनी ही डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेता हूँ सेवन अप्रैल टू थाउजेंड। भाई इस डेट को भाई की बर्थडे भी आने वाली है। यहाँ पर नेक्स्ट पर मैंने क्लिक किया एंड अब ये देखें यहाँ पर आपने एक चीज़ अगर नोट की हो, ये लिखा हुआ आ रहा है, या ये लिखा हुआ आ रहा है यूएस प्लस वन, मतलब यहाँ पर Pakistan नहीं आ रहा, ये यूएस का ही नंबर आ रहा है, लेकिन हम तो यूके का अकाउंट बनाने वाले हैं। आपने यहाँ पर जीमेल पर क्लिक करना है। जीमेल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखें, एक तो आप आउटलुक की आईडी भी यूज़ कर सकते हैं जिस पर आपने आउटलुक का अपना अकाउंट बनाया है, नहीं तो आप यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस यूज़ करेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर अपना एक रैंडम सा जीमेल एड्रेस दिया और मैं इसको यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पर कर दूंगा क्लिक। जैसे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक किया, अब ये मुझे यहाँ पर पासवर्ड का कह रहा था, मैंने सिंपली यहाँ पर पासवर्ड दिया और मैं नेक्स्ट कर दूंगा। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी, वो ये है कि account maximum numbers of attempt reached. आप यहाँ पर कोई भी ईमेल दे के देख लें, आपको इसी तरह का प्रॉब्लम आने वाला है। मे बी 80 परसेंट सिक्सटी परसेंट लोग ऐसे होंगे जिनकी ये प्रॉब्लम नहीं आएगी, बाकी ज़्यादातर लोग ऐसे ही होंगे जिनको ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, आपने गूगल में जाना है और यहाँ पर आपने लिखना है आउटलुक। आउटलुक लिखेंगे, यहाँ से आपके सामने माइक्रोसॉफ्ट की कुछ इस तरह से वेबसाइट आ जाएगी। आपने इसको करना है यहाँ पर क्रिएट फ्री अकाउंट पर क्लिक, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अकाउंट बन जाएगा और बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। अभी आप देखिएगा यहाँ पर आपने आउटलुक या फिर हॉटमेल ही सिलेक्ट लेना देना, बल्कि ये आउटलुक है, ठीक है। मैं यहाँ पर कोई भी ईमेल दे लेता हूँ। मैंने यहाँ पर लिख दिया जोरेन डबल टू, जेड का मैं जेड जो है वो कैपिटल है, इसको स्मॉल करके एंड नेक्स्ट जोरेन डबल टू। तो ये कह रहा है कि ये ऑलरेडी अवेलेबल है, तो मैं यहाँ से टू थ्री करके इसको नेक्स्ट करके देख लेता हूँ। तो जी हाँ, ये कंटिन्यू हो गया। मैंने अपना पासवर्ड दिया। अब मैं यहाँ से अपना ये नाम वगैरह दे लेता हूँ। मैंने सिंपली इसको यहाँ से नेक्स्ट कर दिया। यहाँ पर भी मैं डेट ऑफ बर्थ अपनी सिलेक्ट कर लूँगा यहाँ से इस तरह से, और ये हो गया Pakistan रीजन है। मैंने इसको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक किया एंड that's it. ये देखें मेरा अकाउंट क्रिएट भी हो चुका है जस्ट कुछ ही सेकेंड्स में। ये देखें आपने इस पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है तो ये आपसे कैप्चर देगा। आपने तीन इसको देंगे, इसको बहुत ज़्यादा बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम होती है, तो आप इसको इजीली इस तरह से क्लियर कर सकते हैं। जहाँ पर हाथ का इशारा है वहाँ पे आपने इमेज को करना है। ये देखिए मैं सबमिट करता हूँ, एक हमारी कंप्लीट हो गई है और ये वेरिफिकेशन देखें ईजिली हमारी कंप्लीट हो गई है और हमारा अकाउंट बन चुका है Zorain two three at Outlook dot com. अब इस ईमेल को ना मैं उस tiktok account को यूज़ करूँगा, जस्ट मैं इसको ऐसे ही आपको समझाने के लिए क्रिएट किया। मैंने सिंपली इस पर कर लिया क्लिक। अब यहाँ पर हमारा अकाउंट सेटअप हो चुका है। हम जाते हैं अपने tiktok account में और यहाँ पर यूज़ फ़ोन और नंबर। अब मैं यहाँ पर देख के इसको कंटिन्यू कर लूँगा। यहाँ पर मैंने ईमेल देना है और यहाँ था जोरेन डॉट कॉम और मैं इसको नेक्स्ट कर लूँगा। अब मुझे यहाँ पर देना पासवर्ड। पासवर्ड देने के बाद सिंपली आप जैसे ही नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे, here we go, आपका अकाउंट बन गया। देखिए जीमेल एड्रेस पर नहीं बन रहा था, लेकिन आपके सामने मैंने अभी लाइव बता दिया। अब ये प्रॉब्लम्स आपको कोई हल नहीं करके बताता, बस ऐसे ही घुमा देते हैं वीडियो को, उसको स्किप कर देते हैं इस तरह से आउटलुक से बना के और आपको स्क्रॉल करके दिखा देते हैं। ये देखिए अकाउंट बन गया। भाई ये है असल तरीका। यूज़र नेम में आएंगे, आपने अपना यूज़र नेम दे देना है। मैं जैसे कि यहाँ पर अपना यूज़र नेम दे देता हूँ जोरेन। तो देखते हैं अवेलेबल है नहीं, तो मैंने यहाँ पर दे दिया जोरेन फिफ्टी फोर। ओके, मैं इसको साइन अप कर देता हूँ क्योंकि मैं कौन सा इस अकाउंट को यूज़ करने वाला हूँ। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ क्या हमारा वही अकाउंट बना है जो हम चाह रहे हैं या फिर नहीं। तो देखें ये हमारा अकाउंट है कुछ इस तरह से। तो अब हम देख लेते हैं कि हमारा जो है वो जिस मकसद के लिए हमने अकाउंट क्रिएट किया था कि हमारी मोनेटाइजेशन वगैरह हो जाए, तो वो आ रही है या फिर नहीं। तो आपने थ्री डेट्स पर क्लिक किया, ये देखें क्रिएटर टूल्स में मैं यहाँ पर चला जाता हूँ। थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद भाई here we go, creator rewards program मुझे मिल चुका है और मैं इससे इजीली अब अर्निंग कर सकता हूँ, मोनेटाइज इसको करवा सकता हूँ। देखें क्रिएटर रिवार्ड प्रोग्राम है, मैं इसके रिक्वायरमेंट्स भी आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। देखें great get rewarded for your quality content on TikTok. यहाँ पर देखें आपको जो है वो टेन थाउजेंड फॉलोअर्स करने हैं और यहाँ पर हंड्रेड के व्यूज़ आपको चाहिए आपके थर्टी डेज़ के अंदर, तो आपका अकाउंट यहाँ पर मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल हो जाएगा और आप यहाँ पर अप्लाई करेंगे और ये अकाउंट हो जाएगा अप्रूव। Then आप इसको इजीली यूज़ कर सकते हैं। अब आप क्या करेंगे, इस अकाउंट को बेशक आप इस tiktok को डिलीट करके आप ऑफिशियल tiktok, तो यार मुझे उम्मीद है आप लोगों का अकाउंट tiktok का यूके सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका होगा। अकाउंट क्रिएट हो गया, अब आपने ज़्यादा से ज़्यादा इस पर पोस्ट करनी है, अर्निंग करनी है और भाई को दुआएं देनी है। वीडियो पसंद आई तो उसको थम्स अप देना ना भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ इसको लाजमी से शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।